हैप्पी हेल्दी वेल्दी टाइम्स। आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ कि मैंने किस तरीके से अपने छत पे चने का साग उगाया है। चना का साग उगाना बहुत आसान है, इसको कोई भी उगा सकता है। तो आप देख सकते हैं कि मेरा चना कितना अच्छा हो गया है। और चने की खास बात यह है कि आप इसको जितना तोड़ते जाएंगे उतना ये फैलते जाएगा। अभी आप देख सकते हैं कि कितना सारा मिट्टी दिख रहा है और जैसे जैसे आप इसको तोड़ते जाएंगे ये घना होते जाएगा और ये जो मिट्टी है ये बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तो चलिए देखते हैं कि इसको कैसे लगाना है। चना साग उगाने के लिए हमें चाहिए चना। तो जितना आपको चना लगाना है उस हिसाब से आप चना ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक छोटे बोल में चना लिया है, इसको हम डाल देंगे एक बड़े बोल में। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे पानी। पानी जितना चना है उससे थोड़ा ऊपर हम इसमें डालेंगे। पानी डालने के बाद हम इसको अच्छे से भिगो देंगे और इसको रख देंगे हम छः से सात घंटे के लिए, जिससे कि चना जो है वो अच्छे से फूल जाए। छः से सात घंटे के बाद आप देख सकते हैं कि चना कितने अच्छे से फूल गया है और अब हम इसको छान लेंगे। चने को मैंने छान लिया है पानी से और आप देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, एकदम सूखा है। और अब हम इसको रख एक दिन के लिए रख देंगे ढक के और उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि इसका क्या करना है। एक दिन बाद आप देख सकते हैं कि चना में किस तरीके से अंकुर आ गया है। तो अगर आप चना को भिगो के उसका पानी निकाल के रख देंगे तो ऐसे भी इसमें आपने देखा होगा कि अंकुर आ जाता है। तो यहाँ पे चने में अंकुर आ गया है और अब हम इसको लगाएंगे। चना लगाने के लिए हमें चाहिए मिट्टी। तो छत पे हमने बड़ा गमला बनवाया है, तो मिट्टी हमें चाहिए भुरभुरा। तो यहाँ पर मैंने मिट्टी को अच्छे से मिला लिया है। मिट्टी में हल्की सी नमी होनी चाहिए। और ये जो हमारे पास चना है इसको हम हाथ में थोड़ा-थोड़ा लेंगे और मिट्टी पे इस तरीके से अच्छे से फैला देंगे। चना को मैंने फैला दिया है और अब हम इसके ऊपर मिट्टी डालेंगे। तो अलग से इसके ऊपर से मिट्टी डालना है, एक पतला सा लेयर बनाना है मिट्टी का।
इस तरीके से इसके ऊपर से हम पूरे चने पे एक पतला सा मिट्टी का लेयर बना देंगे। चना के ऊपर मैंने मिट्टी को अच्छे से फैला दिया है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। चना जो है वो सूखे में होता है तो पानी नहीं डालें इसमें। एक हफ्ते बाद आप देख सकते हैं कि हमारा चना कितना बड़ा हो गया है और मैंने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला है। आप देख सकते हैं कि मिट्टी कितना सूखा है और अभी भी नहीं डालना है। और अब हम क्या करेंगे कि इसको तोड़ लेंगे। चना के साग को आप जितना तोड़ते जाएंगे उतना ये और फैलते जाएगा और ये इतने अच्छे से फैल जाएगा कि ये जो मिट्टी है वो भी नहीं दिखेगा। अब आप सोच रहे होंगे कि इतने कम साग का हम क्या करेंगे। इस साग से हम बनाएंगे चटनी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने सारा जो चना है उसको तोड़ लिया है। फिर से चना को पाँच से छः दिन हो गया है और आप देख सकते हैं कि पहले से कितना घना चना और हुआ है। इसी तरीके से जैसे कि मैंने बताया कि आपको आप तोड़ते जाएंगे और ये फैलते जाएगा। यहाँ पर मैंने बहुत सारी चीज़ें लगाई है जैसे गोभी, टमाटर। आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।